नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है Chamatkari totke में। भारत के जाने माने ज्योतिषाचार्य, फेस रीडर, वास्तुशास्त्र विशेषज्ञ पंडित अरुण कुमार मिश्रा शास्त्री जी के अनुसार नया साल 2020 कर्क राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को और इस वीडियो को लाइक करके आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। साल की शुरुआत में दोस्तों राहु आपके बारहवें भाव में है, इसलिए आर्थिक दृष्टिकोण से साल आपके लिए बहुत खर्चीला रहेगा। इस तरह आपके खर्चे बढ़ेंगे जिन्हें आप चाह कर भी कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। हालांकि करियर की दृष्टि से आप अपने जीवन के नए पायदान पर कदम रखेंगे। ऑफिस के काम से इस साल विदेश जाने के भी योग बन रहे हैं। शनि आपकी राशि के सप्तम भाव में प्रवेश कर रहा है, जिसके कारण आपका अपने काम से मोह भंग हो सकता है, जबकि पारिवारिक स्थिति इस साल चुनौतीपूर्ण रहेगी। अगर आप किसी नए बंधन में बंधना चाहते हैं तो ये साल आपके लिए उत्तम है। अगस्त से अक्टूबर में आपको धन, कार्य, परिवार को लेकर कुछ गंभीर होने की जरूरत है दोस्तों। हालांकि संतान की ओर से ये साल आपको शुभ समाचार देगा। विद्यार्थियों के लिए ये वर्ष बहुत मेहनत भरा रहने वाला है। नवंबर के बाद का समय कार्य को लेकर बेहतर रहेगा और नौकरी के लिए नए अवसर प्राप्त होंगे। और दोस्तों, अब आपको बताते हैं आपका करियर कैसा रहेगा साल 2020 में। कर्क राशि के जातकों के लिए करियर के लिहाज से बहुत ही अच्छा है। जहां आप फिलहाल नौकरी कर रहे हैं वहीं आपका प्रमोशन हो सकता है। साथ ही सीनियर्स, आपके बॉस आपके काम से खुश होंगे, आपको प्रमोशन मिलेगा। साथ ही साथ जो लोग नौकरी ना मिलने का अफसोस करके घर पे बैठे हैं उन्हें विदेश में नौकरी भी मिल सकती है। साल के मध्य में आप अपने काम के प्रति बहुत लगाव महसूस करेंगे और आपका जोश, संघर्ष और लगन से आपको आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। देश विदेश से लेकर आपकी आपके जो सीनियर्स हैं उनके साथ अच्छे संबंध बनेंगे। जो लोग किसी प्रकार के बिजनेस यानी कि व्यवसाय से जुड़े हैं उन्हें तरक्की मिलेगी। मई में गुरु और शनि दोनों के वक्री होने से ये समय आपके लिए बहुत ही शुभ होगा। दोस्तों, आर्थिक जीवन की बात करें तो कर्क राशि के जातकों का जीवन में एक लंबे समय से आर्थिक तंगी चली आ रही होगी, उससे आपको निजात मिलेगी। साथ ही साथ आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। इस साल आप किसी सार्वजनिक शुभ कार्य में खर्चा भी करेंगे। इस साल जहां एक तरफ आप खूब पैसे कमाएंगे, वहीं आपके खर्चों में भी तेजी से वृद्धि होगी। मार्च और अप्रैल का महीना शेयर मार्केट के लिए बेहतर है। इस समय आप जितना मर्जी चाहें निवेश कर सकते हैं। बच्चों की पढ़ाई और बेहतर भविष्य के लिए इस साल आप निवेश करेंगे। माता-पिता और घर के अन्य बुजुर्ग लोगों के स्वास्थ्य के प्रति गंभीरता दिखाते हुए आपको उनकी बीमा पॉलिसी जरूर कराएं। काम में बरकत होने के कारण इस साल आप अपना खुद का ऑफिस भी खरीद सकते हैं। दोस्तों, कुल मिलाकर आर्थिक दृष्टि से देखा जाए तो ये साल आपको बहुत सारे मौके देगा जहां पर आप पैसा कमाएंगे। कुछ खर्चा भी होगा लेकिन आपको उसका बैलेंस बना के रखना होगा। शिक्षा की बात करें तो साल 2020 शिक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। साल की शुरुआत में ही शिक्षा के प्रति बहुत ही ज्यादा संवेदनशील रहेंगे जातक लोग। दोस्ती को लेकर अगर आप बहुत ही ज्यादा इमोशनल हैं तो उसे साइड करके शिक्षा का हाथ थामेंगे इस साल। किस्मत भी इस साल आपका साथ देगी। जिस चीज में आप हाथ डालेंगे सफलता आपके कदम चूमेगी। साल की शुरुआत में कुछ ऐसा हो सकता है जब आपकी तबीयत खराब हो, पढ़ाई पे फोकस ना कर पाए, लेकिन दोस्तों स्थिति बहुत जल्दी बदलेगी और आपकी शिक्षा से लेकर जो भी संबंधित परेशानियां हैं वो सब इस साल दूर हो जाएंगी। आप जितनी मेहनत करेंगे उसका पूरा फल आपको मिलेगा। दोस्तों आपको बता दें, मार्च के बाद किसी भी व्यर्थ के वाद विवाद से बचें और खुद पर पूरा ध्यान दें, नहीं तो वाद विवाद आगे बढ़ सकता है जिसके कारण आपको परेशानियां हो सकती हैं। वैवाहिक जीवन की बात करें तो कर्क राशि वाले जातकों के लिए आपका पार्टनर आपको पूरी तरह से सहयोग देगा। हर क्षेत्र में आपका साथी बनकर उभरेगा, फिर चाहे वो पारिवारिक मुद्दा हो, प्रोफेशनल लाइफ हो या फिर कोई भी बात हो। लंबे समय से चली आ रही तानातनी कम हो जाएगी और आपका प्यार आपके पास वापस आएगा। अविवाहित लोगों के लिए ये साल बहुत ही खास होने वाला है। लंबे समय से जिन लोगों को शादी का इंतजार है, इस साल उनकी सीरियस रिलेशनशिप कन्वर्ट हो सकती है शादी में। आपकी शादी हो सकती है दोस्तों। सितंबर के महीने से भी कुछ सामंजस्य देखने को मिलेगा। अगर आप मानसिक रूप से खुद को परेशान महसूस कर रहे हैं तो इस महीने में आप काफी मजबूत और शांत महसूस करेंगे। और दोस्तों अगर स्वास्थ्य की बात करें तो ये साल आपके लिए थोड़ा सा चैलेंजिंग यानी कि आपको थोड़ा सा परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। साल की शुरुआत में आपको उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं। ऑफिस में काम बढ़ सकता है, तनाव हो सकता है, इसलिए अपनी सेहत पर ज्यादा ध्यान दें। यात्रा, बेफजूल की यात्राओं से बचें जो बहुत जरूरी हैं, सिर्फ उन्हीं यात्राओं पर जाएं। पारिवारिक जीवन की बात करें तो इस साल आपको मिला-जुला परिणाम देखने को मिलेगा। पारिवारिक स्तर पे बहुत से अलग-अलग तरह के अनुभव होंगे। आपकी राशि में शनि के स्थित होने की वजह से एक तरफ परिवार के साथ मतभेद की स्थिति बनेगी, दूसरी तरफ परिवार से आप दूर भी जा सकते हैं। इस दौरान अपनी माता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। परिवार में अगर कोई कलह की स्थिति है जिससे मन व्यथित हो रहा है तो उस पर ज्यादा ध्यान दें, बातचीत के द्वारा उसे सुलझाएं। देखा जाए तो ये साल आप अपने परिवार से दूर रहेंगे, लेकिन जुलाई के मध्य में एक बार फिर से परिवार वालों के साथ आपका सामंजस्य देखने को मिलेगा। प्रेम संबंधों की बात करें तो कर्क राशि वालों के प्रेम संबंधों के लिए ये साल बहुत अच्छा माना जा रहा है। हालांकि इस साल लव लाइफ में कुछ बदलाव भी आ सकता है। आपका पार्टनर आपके साथ अच्छे से समय बिताएगा, साथ ही साथ आपको एक बेहतर साथी के रूप में देखेगा। अगर आप नए प्यार की तलाश में हैं तो इस साल आपकी तलाश खत्म जरूर होगी। शादी के लिए सोचने वालों के लिए ये साल बहुत अच्छा हो सकता है, अच्छे रिश्ते मिल सकते हैं। और दोस्तों अगर आप अपनी समस्याओं को दूर करना चाहते हैं तो इस साल बुरे परिणामों से बचने के लिए आपको किसी मिट्टी या लोहे के बर्तन में सरसों का तेल रखें, उसमें अपना चेहरा देखें और उसके बाद उस तेल को दान दे दें। मंगलवार और शनिवार के दिन खास तौर से चमेली के तेल का दिया जलाएं और हनुमान जी की पूजा करें, हनुमान चालीसा पढ़ें, सुंदरकांड पढ़ें, बजरंग बाण का पाठ करें। आपको सब कुछ नहीं पढ़ना है, कोई भी एक चीज आप लेकर और उसे हर मंगलवार और शनिवार को पढ़ें। छोटे बच्चे विशेष रूप से लड़कों में बूंदी या गुड़ चना अवश्य बांटें। तो दोस्तों Chamatkari totke चैनल की तरफ से आप सभी को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं।